Hello everyone, welcome back to StudyIQ Judiciary. This is me Vasudev Monga. और आज हम इस सेशन में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जजमेंट को कवर करने वाले हैं। एक बहुत ही प्यारी जजमेंट है जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने फाइनली एक लॉ को डिक्लेयर कर दिया। And this is a law the society was looking for from such a long time. बहुत टाइम से सोसाइटी भी इस लॉ की वेट कर रही थी, हम लोग भी वेट कर रहे थे। लॉ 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 कमीशन ने भी इस चीज को बहुत बार रिकमेंड कर दिया था, बट अभी तक पार्लियामेंट ने इसके ऊपर कोई भी लॉ नहीं बनाया था। एंड that is why वो अभी तक लॉ नहीं था, बट सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स के कारण जो ये ग्राउंड आपका irretrievable breakdown of the marriage, यानी कि marriage यहां पे फिजिकली तो ब्रेकडाउन हो चुकी है, बट बाय लॉ यहां पे अभी तक ब्रेकडाउन नहीं हुई, फिजिकली ब्रेकडाउन हो चुकी है। कपल यहां पे हस्बैंड एंड वाइफ एक दूसरे से पता ही नहीं कितने साल हो गए अलग अलग रह रहे हैं, बट अभी तक वो शादीशुदा हैं। कोई ऐसा ग्राउंड नहीं मिला कि जिनके बेस पे उनको डाइवोर्स दे दिया जाए। बट ये जो ग्राउंड है कि वो इतने टाइम से एक दूसरे के साथ नहीं रह रहे हैं and they have no intention to live together, ना ही उन्होंने साथ रहना है, तो क्या ये एक ग्राउंड नहीं बनता? This is a ground of the irretrievable breakdown of marriage. अब यहां पे see section 13 of the Hindu Marriage Act, section जो 13 है आपका hindu marriage act में, उसके यहां पे कुछ ना कुछ बहुत सारे ग्राउंड्स दिए गए हुए हैं कि ये सारे ग्राउंड्स हैं डाइवोर्स के, यानी जैसे कि क्रुएल्टी, या फिर रिलीजन चेंज कर लिया, या फिर एक एक स्पाउस ने यहाँ पे अडल्ट्री कमिट कर ली। तो these are all the grounds for the divorce, जिनके बेसिस पे एक एक स्पाउस दूसरे स्पाउस से डाइवोर्स ले सकता है। बट ऐसा यहां पे कोई भी ग्राउंड नहीं था कि अगर कपल आप साथ में नहीं रहना चाहता और वो साथ में रह भी नहीं रहे हैं, they are living separately from such a long time, तब उनको डाइवोर्स चाहिए। प्रैक्टिकली उनकी marriage है ही नहीं, प्रैक्टिकली उनकी marriage ऑलरेडी डिसॉल्व हो चुकी है, बट बाय लॉ अभी भी वो अभी भी वो मैरिड है और अगर वो किसी सेकंड इंसान से शादी करेंगे तो वो बाइगैमी कहलाएगी, उनके उस पर उनको सजा भी हो सकती है, राइट। अब इस पर्टिकुलर केस में ना सुप्रीम कोर्ट ने ये डिक्लेयर कर दिया कि यहां पे irretrievable breakdown of the marriage जो है, बट ये इसके फैक्ट्स को आपको देखना होगा क्योंकि ये जो जजमेंट है, जो इसका डिसीजन आया है, जो रेशियो आई है, वो इसी पर्टिकुलर बेस के ऊपर ही बेस करेगी, जनरली नहीं बेस करेगी। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रहा हूं कि ये जो हम आज का लॉ पॉइंट डिस्कस करेंगे, इसी पर्टिकुलर जजमेंट में इसी तरह के फैक्ट्स में ही वो चीज मानी जाएगी, राइट। अब हम देखते हैं यहां पे see in this case Shri Rakesh Raman versus Shri Shrimati Kavita. यहां पे क्या हुआ है, जस्ट Bench comprising Justice Sudhanshu Dhulia and Aniruddha Bose made the notable observation while dealing with a case in which a couple had been living separately for 25 years. 25 साल से यहां पे ये जो कपल था ना, ये अलग अलग रह रहे थे और उनकी कोई भी इंटेंशन नहीं थी कि उनको साथ में रहना है। इवन दो कि उनकी पहले इतनी यहाँ पे इतने झगड़े होते थे कि उन्होंने ये डिसाइड कर लिया था कि वो अलग अलग रहेंगे, और दोनों ने एक दूसरे के खिलाफ कोर्ट में बहुत सारी एप्लीकेशन भी फाइल की हुई थी कि ये मेरे साथ इस तरह की क्रुएल्टी करता है, ये मेरे साथ इस तरह की क्रुएल्टी करती है। And it is been 25 years, अभी तक ये शादीशुदा थे बाय लॉ, क्योंकि अभी तक इनका डाइवोर्स नहीं हुआ था। और यहां पे जब तक कोर्ट में गए, सेशन कोर्ट में गए, हाई कोर्ट में गए, तब तक यहां पे इनको डाइवोर्स नहीं दिया गया क्योंकि कोई ग्राउंड नहीं था। सेक्शन 13 का कोई प्रॉपर ग्राउंड यहां पे एस्टेब्लिश ही नहीं हो पा रहा था। And see there were numerous cases filed by them against each other. Now see, अभी तक प्रेजेंट सिचुएशन क्या है, क्या इससे पहले ऐसा कोई केस नहीं आया आया है? और इस इस कंसेप्ट को हम बोलते हैं irretrievable breakdown of the marriage, जहां पे marriage ब्रेकडाउन हो चुकी है बट अभी तक डाइवोर्स नहीं हुआ। और उस केस में यहां पे जब प्रैक्टिकली जब प्रैक्टिकली यहां पे marriage डिसॉल्व हो चुकी है, practically there is no marriage, तो यहां पे सुप्रीम कोर्ट ने एक केस में Naveen Kohli versus Neelu Kohli 2006 supreme court judgement में ये डिक्लेयर कर दिया था that article 142 of the Indian constitution, जो सुप्रीम कोर्ट के पास पावर है to do the complete justice, उसमें ये पावर अपनी यूज कर रहे हैं दैट ये जो ग्राउंड है ना irretrievable breakdown of the marriage, इसके बेस पे भी वो डाइवोर्स दे सकते हैं। बट ये पावर थी किसके पास? ये पावर थी सुप्रीम कोर्ट के पास under article 142 of the Indian constitution. यानी कि ना तो ये ग्राउंड पार्लियामेंट ने दिया, ना ही ये ग्राउंड सेक्शन 13 में किसी भी ग्राउंड्स में है, और ना ही इस ग्राउंड पे आ, नीचे वाले कोर्ट्स इसमें इसमें डाइवोर्स दे सकते हैं। Only the Supreme Court had the power to grant divorce under this article, under article 142 of the Indian Constitution. Now see, irretrievable breakdown of marriage is not yet a ground for a dissolution of the marriage, जो आपकी प्रेजेंट सिचुएशन है, आज भी ये ये ग्राउंड नहीं था। बट इससे पहले 2006 में जजमेंट आई थी जहां पे सुप्रीम कोर्ट ने बोला था, और उसके बाद उससे पहले भी लॉ कमीशन ने काफी बार यहां पे रिकमेंड कर दिया था in its 71st and the 277th report, 217th report, that जो marriage यहां पे डिफेक्टो यानी कि बाय the fact practically यहां पे इम्पॉसिबल हो चुकी है, प्रैक्टिकली डिसॉल्व हो चुकी है, तो उनको यहां पे डीजोर भी रिकॉग्नाइज करने की कोई जरूरत नहीं है, बाय लॉ भी उनको रिकॉग्नाइज कोई करने की कोई जरूरत नहीं है। Because if अगर हम आज भी इस तरह की marriage को बोलेंगे कि भाई इनकी marriage तो चल रही है, तो it is a ground of cruelty.
साथ में वो रह नहीं पा रहे हैं, अलग अलग रह रहे हैं और किसी और के साथ वो आगे शादी भी नहीं कर सकते, तो कहीं ना कहीं ये उनके साथ क्रुएल्टी ही हो रही है। And that is what is established in this case कि जहां पे 25 इयर्स हो चुके हैं, 25 साल हो चुके हैं, वो आपस में नहीं रह रहे हैं, एक दूसरे के खिलाफ कोर्ट्स में कितनी सारी कंप्लेंट्स फाइल कर चुके हैं, but still they cannot marry with the third person. तो एक तरफ से ये क्रुएल्टी ही है और cruelty is a ground of divorce under section 13 of the Hindu Marriage Act. यानी कि जब तक, या अभी तक तो ये बोला जा रहा था कि सुप्रीम कोर्ट इसके ऊपर लॉ बना दे, बट सुप्रीम कोर्ट ने सॉरी अभी तक तो बोला जाता कि पार्लियामेंट इसके ऊपर लॉ बना दे, बट अभी तक पार्लियामेंट इसके ऊपर कोई भी लॉ लेकर नहीं आई थी। But now this ground will be covered under the ground of cruelty under section 13 of the Hindu Marriage Act. But every aspect नहीं, इसी तरह के जो केसेस होंगे जहां पे इतना लंबा टाइम हो चुका होगा कपल को अलग अलग रहते। Dealing with the present appeal, the bench said irretrievable breakdown of marriage may not be a ground may not be a ground for dissolution of marriage under the Hindu Marriage Act, but cruelty is. Cruelty तो ground है ना. So it, uh, they uh, they have an opinion that the continuation of this marriage, अगर ये marriage अभी भी चलती रहेगी, would only mean continuation of cruelty which each other inflicts of the other. कि अगर ये marriage चलती रही तो it only means कि वो दोनों आपस में एक दूसरे के अगेंस्ट क्रुएल्टी ही कमिट कर रहे हैं, क्योंकि उन दोनों में आपस में बनी नहीं रही है, वो आपस में यहाँ पे रह ही नहीं रहे हैं। The Supreme Court while considering the husband's appeal, जब ये केस सुप्रीम कोर्ट में गया हस्बैंड की अपील में, noted that the relationship between the parties had become acrimonious over the years. The court also took that यहाँ पे कोई बच्चा नहीं था। ये भी पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पे कि because normally in this type of cases यहाँ पे अगर चाइल्ड होता है तो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट की थिंकिंग बदल जाती है, ऑब्जर्वेशन बदल जाती है। Because after all यहाँ पे बच्चे के भी कुछ राइट्स हैं कि अगर यहाँ पे आज डाइवोर्स हो गया तो बच्चा किसकी कस्टडी में रहेगा, बच्चे के मेंटल बिहेवियर के ऊपर क्या अफेक्ट आएगा, साइकोलॉजिकल कैसे वो बड़ा होगा, उसका बोर्न एंड ब्रॉटअप कैसे होगा, तो वो यहाँ पे पॉइंट्स को कंसीडर किया जाता है। That is why I am saying again and again, ये जो जजमेंट है ना आपकी, ये इसी तरह के फैक्ट्स के ऊपर ही अप्लाई करेगी और सुप्रीम कोर्ट ने इसको क्लियर क्लियरली बोला भी है। See moving on, see Uh, in the in the opinion of the Supreme Court, a marital relationship which has only become more bitter and acrimonious over the years does nothing but inflicts cruelty on both the sides, and to keep the facade of this broken marriage alive would be doing injustice to both the parties. अगर हम यहाँ पे ये marriage को अभी भी जिंदा रखेंगे तो हम यहाँ पे सिर्फ एक इनजस्टिस ही कर रहे हैं। A marriage which has been broken down irretrievably, in our opinion, spells cruelty to both the sides, as in such a relationship, each party is treating the other with cruelty. So it is therefore a ground under section 13 clause 1 clause IA of the Act, जो यहाँ पे ground cruelty का है, जो यहाँ पे ground cruelty का है. But this is applicable only in the given present case case.
Only in this type of facts and the circumstances of the case ये यहाँ पे जजमेंट अप्लाई करेगी। Therefore it holds that in a given case such as the one at hand where the when where the marital relationship has broken broken down irretrievably, when there is a long separation and absence of cohabitation as in the present case for the last 25 years. अब ये 25 years कोई क्राइटेरिया नहीं होगा कि 25 साल तक अगर नहीं रह रहे तभी ये ग्राउंड बनेगा, that is not the criteria. But इस तरह के फैक्ट्स हों कि भाई साहब कपल यहाँ पे पाँच दस पाँच दस साल तक साथ में रह ही नहीं रहे हैं, अब वो नहीं रह रहे हैं, अब ये तो आगे की बात है। अब जब इस तरह के केसेस लोअर कोर्ट्स में फाइल होंगे कि अगर पाँच साल से वो कपल साथ में नहीं रह रहे हैं और एक दूसरे के अगेंस्ट उनका कोई रिलेशन, उनका कोई साथ में रिलेशन नहीं है, कंप्लेंट्स फाइल की हुई दोनों ने एक दूसरे के अगेंस्ट, तो यहाँ पे डाइवोर्स मिलता है नहीं मिलता। अब आज ये जजमेंट आ चुकी है, अब इसके बाद आने वाले केसेस किस तरह से डील होंगे वो हम बाद में देखेंगे। But at this point of time this is a very important judgment because in this type of cases अब this ground will be treated as a ground of cruelty under section 13 clause 1 clause IA of the Hindu Marriage Act. Clear हुई बात? Now I should tell you here कि यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन तो आई आ ही चुका है। अब मैं आपको ये बता दूं कि StudyIQ Judiciary आपके लिए दो तरह के सिलेबस कवर करवाता है। One is our Judiciary Mahapack, another is our smart course. Judiciary Mahapack में we cover the syllabus of the 16 states. 16 states का आपको पूरा पूरा सिलेबस कवर करवाया जाएगा। Major law, minor law, local law, current affairs, GK, mock test series, every single thing will be provided to you only in 11,999। आप Judiciary महापैक ले सकते हो, StudyIQ की वेबसाइट पे जाके ये कोर्स को खरीदें and start your preparation from today onwards. But जब आप ये कोर्स को खरीदोगे you have to apply the discount code DEV Dev. ये कोड आपको यूज करना है and then you can buy this course only in 11,999। इसी कोड को यूज करें for the maximum discount. And if you are preparing for one single state, आपको एक ही स्टेट की तैयारी करनी है, then you can buy the smart course only in 9,999 by applying the same discount code DEV Dev. Alright then, thank you so much. I will see you in the next class.